अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. Friends, आप भी आज मैं आपको बताऊंगी कि जो curtains के बीच में कपड़ा लगाया जाता है organza का या जाली का नेट का कपड़ा लगाया जाता है, जो curtain बनाया जाता है वो बनाना सिखा रही हूँ। मैंने organza का एक प्रिंटेड कपड़ा ले लिया है, ठीक है। It's about two metres and and two metres है और इसकी जो विड्थ है ये काफ़ी चौड़ा होता है और इसकी जो मेजरमेंट आपने लेनी होती है curtain की, वो बेस्ट तरीका ये है कि आप अपनी विंडो की मेजरमेंट लेंगे, ठीक है। Width and length, measure the width and length of your own window and then take the cloth and the fabric. So ये जो है वो बीच में लगाया जाता है और इसकी जो चौड़ाई है वो फ्रेंड्स याद रखें ज़रा ज़्यादा होगी, तो आपने चौड़ाई के फॉर्म में ज़्यादा लेना है, ठीक है। इसको मैंने कट नहीं किया ज़्यादा, इसको मैं फुल फ्लैज जो है वो अपनी विंडो पे लगाऊंगी। ये मेरी टू मीटर्स का कपड़ा पूरी विंडो पे आ जाता है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा लगेगा ये। इसमें आप फेरी लाइट्स वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। So you can also make fairy lights. अब आपने क्या करना है, stitch all the three sides of the cushion and leave the one side. जो ऊपर फ्रंट साइड होगी जहाँ पे हमने हुक्स uh, लगानी है, that should be not unstitch, that should remain unstitch and the other three side should be stitch like this. उसके बाद हम इसके ऊपर जो कपड़ा होगा उसकी हम एक पट्टी बनाएंगे और देन हुक्स बनाएंगे। ये जो पट्टी है ये मैं ऊपर लगाऊंगी, इसको मैंने हल्का सा पाइपिंग कर लेनी है and this should be used on the upper side. Its width is about five inches, so this should be on uh, used for making uh, the main, actually the main um, area from where we, we, we will hang it. So friends, इसके अलावा मुझे कुछ जो organza है उसी की कुछ पट्टियाँ चाहिए, ठीक है। इनको मैं इस तरह करके मैंने इनको स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद आपने इनको प्रेस करना है और फिर आपने हुक्स जो है वो काट लेनी है और उसको हम उस पट्टी के साथ लगा देंगे। इस तरह आपका एक बहुत ही प्यारा सा curtain तैयार हो जाएगा। तो चलें शुरू करते हैं अपनी स्टिचिंग और मैं आपको बताती हूँ कि आपने ये किस तरह से बनाना है और क्या करना है। बहुत ही इजी है और बहुत ही प्यारा लगता है। मोस्टली पर्दों के बीच में ये लगा देने से आप फेरी लाइट्स का यूज़ कर सकते हैं, आप जो है वो एक अच्छी लुक देने के लिए कर सकते हैं। मोस्टली लोग जो है वो स्पेशली वेस्ट में ये बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। ये देखिए मैंने पट्टियाँ बना ली हैं और पट्टियाँ बनाने के बाद मैंने इनको प्रेस कर लिया है। अब मैंने क्या करना है कि ये ये आप देख सकते हैं वाइट पट्टी भी तैयार हो चुकी है। अब आपने करना ये है कि मैं आपको बता देती हूँ आपने कितनी मेजरमेंट से इस तरह की पट्टियाँ बनानी हैं। तकरीबन मैंने बीस पट्टियाँ बना ली हैं कि कम ना पड़ जाए इसलिए मैं ज़्यादा पट्टियाँ बना लूँगी, तो वो हम जो है फाइव फाइव इंचेस के गैप से लगा लेंगे। ये देख सकते हैं, मैं आपको बता देती हूँ कि कितनी होनी चाहिए तकरीबन। तो ये मेरे पास एट इंचेस आ जाती है, एक पट्टी आपके पास एट इंचेस होगी। जो हुक्स हैं ये एक तरह से हुक्स होंगे जो कि हम ऊपर जो हैंडल होता है उसके साथ लगा देंगे। इसे मैंने बहुत सारी पट्टियाँ तैयार कर लेनी है।
ये फ्रेंड्स हमारी रेडी हो चुकी हैं। Now friends अब हम इस तरह करेंगे, जो पर्दा है मेरे पास वो मैं बनाना लगाने लगी हूँ। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि वो आपने किस तरह से बनाना है। पहले मैं इन पट्टियों को तैयार कर लूँगी। इस तरह की बहुत सारी पट्टियाँ आपने रेडी कर लेनी है। तकरीबन एट इंचेस एक पट्टी है, ठीक है। इसी तरह मैं और पट्टियाँ भी काट लेती हूँ एट एट इंचेस की। Now friends, अब आपने इस तरह करना है कि जो हमने curtain तैयार किया था जिसकी थ्री साइड्स मैंने स्टिच कर ली हैं, ठीक है। The three sides of the curtain is are stitched and one side is left. ये फ्रेंड्स ये देखें, ये मैंने इसको थोड़ा चौड़ा किया है, ठीक है। चौड़ा मैंने पट्टी बना ली है। This is actually, ये देख सकते हैं आप, क्योंकि इसमें हम जो पाइप है वो डालेंगे तो उसको डालने के लिए मैंने थोड़ा चौड़ा जो है तकरीबन दो इंचज़ का आपने बना के स्टिच कर लिया है। अब उस जगह पे आपने ये रखना है जो पट्टी मेरे पास पड़ी है, और इस पट्टी को मैं ऊपर जो है वो उसके आ, स्टिच कर दूँगी। Now friends आप देख सकते हैं जो हुक है उसको मैंने डबल किया, यानी फोर हो गई, ठीक है। इसके ऊपर रख के आपने फोर इंचेस का गैप रखना है, ठीक है। फोर इंचेस का फर्स्ट तो आपने सबसे पहले यहाँ लगा रखनी है, उसके बाद इस पट्टी को हम ऊपर रखेंगे, इसको हम थोड़ा सा स्टिच करेंगे। उसके बाद फोर इंचेस का डिस्टेंस छोड़ के चार उंगलियों का डिस्टेंस कर लें, leave four inches and then place another one. This is how you have to make the main area of the cushion. As you can see friends, it's all ready and it's looks so beautiful. आप इसके अंदर फेरी लाइट्स अगर तो आपके पास ऑटोमेटिक वाली हैं तो वो आप इसके अंदर फिक्स कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसके ऊपर वर्टिकल हॉरिजॉन्टल किसी भी तरह से बना सकते हैं। ये आप पट्टी देख सकते हैं कितनी नीट लुक आई है। इसको मैंने ऊपर से और नीचे दोनों से स्टिच कर लिया है और ये आपके रेडी हो चुके हैं। जैसे कि मेजरमेंट का आप पूछते हैं, मेजरमेंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि अपनी मेजरमेंट अपने ही curtains को लेकर करनी है, अपनी विंडो से आप मेजर कर लीजिएगा और मेजर करने के बाद आपने इसको बनाना है।
और मेजर करने के लिए आपको जो हुक्स हैं वो तकरीबन ट्वेंटी चाहिए होंगी, ठीक है। ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव आप बना लें और अपनी विंडो के मुताबिक आपने उतनी ही बनानी होंगी। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।